हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एक educational squad में स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए फिर लेकर आ, आ गया हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट physical education के अंतर्गत जो yoga होता है, ठीक है। तो मैं हमारा टॉपिक है आज का yoga, और वहाँ से जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बने थे लगभग सत्तर इकहत्तर क्वेश्चन, ठीक है, वो सारे मैंने एक ही वीडियो में बना दिए हैं। और उम्मीद करेंगे सारे क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और बहुत ज़्यादा आपकी परीक्षा में आपके लिए कल्याणकारी साबित होंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं हमेशा की तरह आपको दो लाइनें सुनाता ही हूँ, फिर स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो सुनिए। ख्वाब टूटे हैं मगर हौसले अभी जिंदा हैं, मैं वो शख्स हूँ, मैं वो शख्स हूँ जिससे मुश्किलें भी शर्मिंदा हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है आज का। और हाँ, उससे पहले आपको बता दें कि इन क्वेश्चंस की पीडीएफ यदि पाना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप जाकर निःशुल्क इनको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करता हूँ। हमारा पहला क्वेश्चन है आज का, योग शब्द की उत्पत्ति हुई है, तो इसकी उत्पत्ति हुई है संस्कृत भाषा के युज धातु से, ठीक है। और मेरी स्पीड यदि कम ज़्यादा लगे तो उसको राइट साइड में तीन डॉट बिंदु हैं, वहाँ से आप जाकर स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि सत्तर क्वेश्चन में थोड़ा अपनी स्पीड ज़्यादा ही रखूँगा आज और डिस्कस भी कम करूंगा आज के वीडियो में, ठीक है। तो योग का जन्मदाता देश है, तो योग का जन्मदाता है भारत। अगला क्वेश्चन है, योग शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है, तो योग, योग शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है जोड़ना या मिलना। अगला देखते हैं, आत्मा का परमात्मा से मिलन कहलाता है, तो ये कहलाता है योग। अगला क्वेश्चन है पाँच नंबर, योग के पितामह कौन है? तो योग के पितामह हैं महर्षि महर्षि पतंजलि, ठीक है। अगला है, योग सूत्र नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? तो ये हो जाएंगे महर्षि पतंजलि इसके भी, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर सात, महर्षि पतंजलि ने अपनी पुस्तक योग सूत्र में किसका महत्व बताया है? तो इसमें बताया है ashtang yog का। अगला देखते हैं, योग प्रदीप पुस्तक के लेखक या रचयिता कौन है? तो श्री अरविंद हो जाएंगे। अगला प्रश्न नंबर नौ, चित्त वृत्ति विरोध योग है, यह परिभाषा, यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा है महर्षि पतंजलि की, ठीक है। यह परिभाषा किसकी है? महर्षि पतंजलि की है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर दस, मनोवृत्ति का विरोध ही योग है, परिभाषा किसकी है? तो महर्षि पतंजलि की है, ठीक है। अगला है ग्यारह नंबर क्वेश्चन हमारा, मोरारजी देसाई योग संस्थान कहाँ है? तो ये हो जाएगा नई दिल्ली में। प्रश्न नंबर बारह, महर्षि पतंजलि योग संस्थान कहाँ है? तो ये है रुड़की उत्तराखंड में। प्रश्न नंबर तेरह देख लेते हैं इसी क्रम में, योग yoga कर्मस कौशलम वा ये एक परिभाषा तो ये ये हो गई, ठीक है, ध्यान से। yoga कर्मसु कौशलम और समत योग उच्चते, ये दोनों परिभाषाएं किसकी हैं? तो ये हैं श्रीमद् भगवत गीता से ली गई हैं। यदि ऑप्शन में आपको श्रीमद् भगवत गीता नहीं मिलता है तो ऑप्शन में श्री कृष्ण मिल जाएगा, दोनों ही सही हैं इसके, ठीक है। अगला देखते हैं, योग समाधि है, यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा है वेद व्यास की। प्रश्न नंबर पंद्रह, इक्कीस जून को योग दिवस मनाया जाता है, इसकी शुरुआत कब से हुई है? तो सन 2015 से हुई है योग दिवस की। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है 21 जून को प्रत्येक वर्ष। अगला देखते हैं, योग आध्यात्मिक कामधेनु है, यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा है डॉक्टर संपूर्णानंद की। अगला देखते हैं, महर्षि पतंजलि के अनुसार प्राणायाम कितने हैं? तो ये होते हैं चार। अगला देखते हैं, सूर्य नमस्कार के कितने चरण हैं? तो सूर्य नमस्कार के चरण हैं बारह। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस, अहिंसा, सत्य, असत्य, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, ये सभी किसके भाग हैं? ठीक है, कौन कौन से? अहिंसा, असत्य, सत्य, असत्य, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, ये सभी किसके भाग हैं? तो ये सभी यम के भाग हैं। अगला देखते हैं, शौच, जिसे हम शुद्धि बोलते हैं, ठीक है, इसको एक बार रिपीट कर देते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन को, शौच यानी शुद्धि क्रिया, ठीक है, शौच का मतलब शुद्ध। फिर है तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्राणीधाम, संतोष, ये सभी किसके नियम या किसके अंतर्गत आते हैं या किसके भाग हैं, ठीक है। इसको रिपीट करता हूँ, बहुत ही महत्वपूर्ण है। शौच, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्राणीधाम, संतोष, ये सभी किसके भाग हैं? तो ये नियम के भाग हैं, ठीक है। अगला है क्वेश्चन इक्कीस नंबर, महर्षि पतंजलि के अनुसार सुख की स्थिति में बैठना, ठीक है, सुख की स्थिति में बैठना क्या कहलाता है? तो आसन कहलाता है, ठीक है। अगला है बाईस नंबर, सब आसनों की जननी किस आसन को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सर्वांगासन को, ठीक है। अगला है, खाना खाने के बाद कौन सा आसन किया जाता है? तो ये वज्रासन किया जाता है, ठीक है। अगला देखते हैं, श्वास पर नियंत्रण ही, श्वास पर नियंत्रण करना ही, सॉरी करना कहलाता है, ठीक है। श्वास पर नियंत्रण करना क्या कहलाता है? तो प्राणायाम कहलाता है, ठीक है। अगला देखते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन, प्राणायाम के चरण हैं, तो इसके तीन चरण होते हैं, कौन कौन से हैं? पूरक, कुंभक, रेचक। पूरक, पूरक का मतलब होता है सांस को अंदर लेना, कुंभक का मतलब होता है सांस को रोकना अंदर ही, और रेचक का मतलब होता है रोकी हुई सांस को बाहर छोड़ना, ठीक है। तो पूरक मतलब सांस को अंदर लेना, कुंभक मतलब सांस को रोक कर रखना, और रेचक मतलब जो है सांस को छोड़ना, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर छब्बीस। छब्बीस है, उज्जयी, भ्रमरी, सूर्यभेदी, शीतकारी, शीतला, मूर्छा, भद्रिका, यह सब किसके भाग हैं? ठीक है, रिपीट कर देता हूँ। उज्जयी, भ्रमरी, सूर्यवेदी, शीतकारी, शीतली, मूर्छा, भद्रिका, यह सब किसके भाग हैं? तो यह सभी प्राणायाम के भाग हैं। अगला देखते हैं, प्रत्याहार में होता है तो प्रत्याहार में क्या होता है? अपनी इंद्रियों को वश में करना, ठीक है। प्रत्याहार में मुख्य रूप से क्या होता है? अपनी इंद्रियों को वश में रखना। अगला देखते हैं अट्ठाईस नंबर, योग के धार, योग में धारणा का अर्थ है, ठीक है। जो योग होता है उसमें जो धारणा होता है, तो धारणा का अर्थ क्या होता है? मन को किसी एक बिंदु पर टिकाए रखना, ठीक है, ध्यान केंद्रित रखना इसका मतलब होता है, यानी दृढ़ निश्चय बनाए रखना। अगला देखते हैं, योग में ध्यान का अर्थ है मन को एकाग्र एकाग्र करना, ठीक है। योग में ध्यान का मतलब होता है मन को एकाग्र करना। अगला है प्रश्न नंबर तीस, योग में समाधि का अर्थ है तो आत्मा का परमात्मा से, आत्मा का परमात्मा में विलीन होना, ठीक है। रिपीट करता हूँ, योग में समाधि का अर्थ है आत्मा का परमात्मा में विलीन होना। अगला देखते हैं, षट कर्म शुद्धि क्रिया से होता है तो शरीर अंदर से साफ और शुद्ध हो जाता है। अगला है, षट कर्म शुद्धि क्रिया यानी कितनी होती है? तो षट कर्म कितनी होती हैं? तो ये छः होती हैं, ठीक है। ये कौन कौन सी? नेति, धौति, नवल, बस्ति, कपालभाति, त्राटक। रिपीट कर देता हूँ, नेति, धौति, नवल, बस्ति, कपालभाति और त्राटक, ये सभी क्या हैं? ये शुद्धि क्रियाएं हैं। इनको षटकर्म क्रिया भी बोला जाता है, ध्यान रखिएगा। षटकर्म क्रिया या शुद्धि क्रियाएं कितनी होती हैं? तो छः होती हैं, ठीक है। और इनसे होता क्या है? इनसे हमारे शरीर में जो बीमारियां होती हैं उनसे थोड़ा निजात मिलता है इनका उपयोग करने से, ठीक है। ये समझ लो एक प्रकार के जैसे हम लोग एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हैं, उसी प्रकार से ये भांति भांति के मतलब क्रियाकलाप होते हैं योग के अंदर। जैसे नाक में एक नाक में कपड़ा डालकर दूसरे नाक में निकालना, गुदा मार्ग से मतलब कपड़े को या पानी को खींचना ऊपर, इस पर इस तरीके से इसमें मतलब शुद्धि क्रियाएं की जाती हैं। अगला देखते हैं, अगला है क्वेश्चन, पेट में बीमारी में कौन सी शुद्ध क्रिया लाभदायक होती है? ठीक है, पेट की बीमारी में कौन सी शुद्धि क्रिया लाभदायक होती है? तो ये हो जाएगी धवत और बस्ति। धवत और बस्ति जो क्रियाएं हैं ये पेट की बीमारी में फायदेमंद होती हैं। अगला देखते हैं, पेट की पेट की मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए कौन सी शुद्ध क्रिया की जाती है? तो ये नवल की जाती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, पेट को और चक्की तरह, जैसे बाबा रामदेव नहीं ना चाहते हैं गड़बड़ गड़बड़, उस तरीके से चक्की की तरह इसको पेट को घुमाया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, पेट की मांसपेशियां मजबूत हो जाती हैं। तो क्वेश्चन आ जाता है कि पेट की मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए कौन सी शुद्ध क्रिया की जाती है? तो नवल की जाती है, ठीक है, पेट की चक्की चलाना जैसे बाबा रामदेव करते हैं। कौन सी शुद्ध क्रिया आँखों के लिए लाभदायक है? तो ये त्राटक जो होती है आँखों से संबंधित होती है। आँखों के लिए शुद्धि क्रिया करने जो मतलब त्राटक है, त्राटक करने से आँखों की जो है लाभ होता है आँखों को, ठीक है। तो वही क्वेश्चन है, कौन सी शुद्धि क्रिया आँखों के लाभदायक है? तो त्राटक जो है वो आँखों के लिए लाभदायक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर छत्तीस, कपाल भांत से होता है तो मस्तिष्क का विकास होता है, चेहरे पर तेज आता है, शरीर शुद्ध, शरीर का शुद्धिकरण होता है, ठीक है, ये सब होता है।
अगला है क्वेश्चन हमारा, ये यहाँ से स्टार्ट होगा, वो नंबरिंग थोड़ा गड़बड़ है, बाकी क्वेश्चन ये यहाँ से चालू जानते हैं कौन सा होगा, ये सैंतीस यानी थर्टी सेवन वाला क्वेश्चन चालू हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> चलिए अगला देख, देखते हैं क्वेश्चन। सूर्यभेदी प्राणायाम किस प्रवृत्ति का होता है? तो ये गर्म प्रवृत्ति का होता है सूर्यभेदी प्राणायाम। अगला देखते हैं, त्रिकोण आसन के लाभ हैं, तो ये हो जाएंगे यादाश्त और एकाग्रता, ठीक है। कौन कौन से हैं? त्रिकोण आसन के लाभ हैं यादाश्त और एकाग्रता। अगला देखते हैं, हलासन के लाभ हैं, तो पेट संबंधी रोगों के लिए लाभदायक होता है हलासन, ठीक है। हलासन के लाभ कौन कौन से हैं? तो पेट संबंधी रोगों के लिए लाभदायक होता है हलासन। ऋग्वेद का प्रथम मंत्र है, तो ये हो जाएगा गायत्री मंत्र। ऋग्वेद का प्रथम मंत्र कौन है? गायत्री मंत्र हो जाएगा। अगला है पाँच नंबर क्वेश्चन, सॉरी अगला यानी अगला क्वेश्चन है, घेरंड संहिता के रचयिता हैं, तो महर्षि घेरंड हो जाएंगे। अगला है, योग की उत्पत्ति हुई है, तो भगवान शिव से योग की उत्पत्ति हुई है, ठीक है। योग की पहली शिक्षा किसको दी गई? तो योग की पहली शिक्षा दी गई है माता पार्वती को। अगला प्रश्न है हमारा, अगला है, भुजंग आसन का मुख्य लाभ है, तो पेट की चर्बी कम होना व कमर दर्द में आराम मिलना, ठीक है। अगला है, सूर्य नमस्कार में कितने आसन होते हैं? तो इसमें बारह आसन और बारह मंत्र होते हैं, ठीक है। अगला है, तड़ासन का मुख्य लाभ है, तो लंबाई में वृद्धि करना, ठीक है। जो तड़ासन होता है वो तड़ासन का मुख्य उद्देश्य क्या है, मुख्य लाभ क्या होता है? लंबाई में वृद्धि करना। अगला है, चंद्र नमस्कार में कितने आसन होते हैं? ठीक है, चंद्र नमस्कार में कितने आसन होते हैं? तो चौदह आसन होते हैं और चौदह ही मंत्र होते हैं। अगला है बारह नंबर को, सॉरी नेक्स्ट यानी क्वेश्चन, योग शास्त्र में वर्णित सिद्धांतों की संख्या होती है, तो योग शास्त्र में वर्णित सिद्धांतों की जो संख्या है वो आठ है। अगला है, ashtang yog में योग के कितने भाग हैं? तो ashtang yog में कितने भाग हैं? आठ भाग होते हैं, ठीक है। कितने भाग होते हैं? आठ होते हैं। कौन कौन से? यम नियम आसन, यम नियम आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, इस प्रकार इस प्रकार से आठ हो जाते हैं, ठीक है। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर क्या मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायबिटीज मधुमेह के लिए महत्वपूर्ण योग है, तो ये हो जाएगा प्रथम मंडूक आसन, ठीक है, प्रथम मंडूक आसन हो जाएगा। अगला है, सूर्यभेदी प्राणायाम में श्वास के सॉरी रिपीट करता हूँ एक बार, सूर्यभेदी प्राणायाम में श्वास किस नासिका से ली जाती है? ठीक है, तो सूर्यभेदी प्राणायाम में नाक से श्वास मतलब दाहिनी नासिका से ली जाती है श्वास, ठीक है। रिपीट कर देता हूँ एक बार थोड़ा।
सूर्यभेदी प्राणायाम में श्वास किस नासिका से ली जाती है? तो दाईं नासिका से ली जाती है। अगला है, चंद्रभेदी प्राणायाम में श्वास किस नासिका से ली जाती है? तो इसमें बाईं नासिका से, यानी सूर्य में सूर्यभेदी प्राणायाम में सांस जो ली जाएगी वो दाहिने से, ठीक है, दाहिने से, और चंद्र चंद्र चंद्रभेदी प्राणायाम में सांस जो ली जाएगी वो बाईं नासिका से ली जाएगी, ठीक है। अगला, अगला देखते हैं, प्रज्ञा योग में आसनों की संख्या बताई गई है, तो प्रज्ञा योग में आसन है नौ। अगला है, ashtang yog में पंचम अंग है, तो ये हो जाएगा कौन सा? प्रत्याहार, यम नियम आसन प्राणायाम और पांचवा प्रत्याहार, ठीक है। अगला देखते हैं क्या है, अगला हो जाएगा क्वेश्चन हमारा प्रश्न नंबर, हाँ ये अगला है, ashtang yog का सही क्रम है, तो जो अट्ठ मस्टा मतलब मतलब क्वेश्चन में वो कहता है कि कितने अंग हैं, तो आठ अंग होते हैं, लेकिन उनका सही क्रम क्या है पूछ लेगा आपसे कि सही क्रम क्या होता है, या कि पाँचवें नंबर पे कौन सा आएगा, सातवें नंबर पे कौन आएगा, पहले से दूसरे नंबर पे कौन आता है, लास्ट से दूसरे नंबर पे कौन सा आएगा, तो इस कुल मिलाकर इसको याद कर लेना है, ठीक है। इस कौन, तो ashtang yog का सही क्रम क्या है, ध्यान से, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान और समाधि, ठीक है। ये टोटल कितने हैं, आठ हैं, ठीक है। ये क्रम वाइज याद कर लेना इनको। अगला देखते हैं, आयुर्वेद में वायु को किस की संज्ञा दी गई है, ठीक है। आयुर्वेद में, आयुर्वेद में सॉरी, ठीक है, आयुर्वेद में वायु यानी हवा को किसकी संज्ञा दी गई है, तो इसको प्राण की संज्ञा यानी जीव प्राण की संज्ञा दी गई है, ठीक है। ठकार का संबंध है तो ये चंद्र नाड़ी से है, ठीक है। ठकार का संबंध किससे है, चंद्र नाड़ी से है। अगला है, हठ योग के आदि वक्ता माने जाते हैं, तो भगवान शिव माने जाते हैं हठ योग के आदि वक्ता। अगला देखते हैं, घेरंड संहिता के अनुसार बंधों की संख्या है, तो चार बंध बताए गए हैं। बंध कितने बंध बताए गए हैं, घेरंड संहिता के अनुसार चार जो है बताए गए हैं, ठीक है। कौन कौन से, मूल बंध, उड्डयन बंध, जलांधर बंध और महाबंध। अगला देखते हैं, हेरंड संहिता में वर्णित ध्यान कितने प्रकार के हैं, तो इसमें तीन प्रकार के ध्यान बताए गए हैं। अगला देखते हैं, मौल मौलिक रूप से दयानंद सरस्वती किस दर्शन के साधक थे, ठीक है। मौलिक रूप से दयानंद सरस्वती जी जो थे वो किस दर्शन के शासक मतलब शासक थे, तो वे वेदांत दर्शन के शासक थे। अगला देखते हैं, दयानंद सरस्वती ने अपन दयानंद सरस्वती ने आजीवन किस आश्रम का पालन किया है, तो आजीवन ब्रह्मचर्य आश्रम का पालन किया है, ठीक है। <clears throat> कौन किस क्या रिपीट कर देते हैं, दयानंद <clears throat> sorry Dayanand Saraswati ने आजीवन किस आश्रम का पालन किया है, तो ये किया है ब्रह्मचर्य आश्रम का पालन। अगला देखते हैं क्या है, सत्ताईस नंबर यानी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बनेगा, ये यहाँ पे योग के पुरातन प्रवक्ता हैं, ठीक है, योग के पुरातन प्रवक्ता हैं तो हिरण्यगर्भ हैं, ठीक है। अगला है कर्मकांड का संबंध है तो आयुर्वेद से है, ठीक है, आयुर आयुर्वेद से है, ठीक है, कर्मकांड का संबंध आयुर्वेद से है। अगला देखते हैं, इंद्रियों पर संयम कहलाता है तो ये प्रत्याहार जो होता है इसके अंतर्गत हम इंद्रियों पर संयम करते नियंत्रण कर पाते हैं, किसके, प्रत्याहार में। अगला देखते हैं, आयुर्वेद का शाब्दिक अर्थ है तो जीवन का विज्ञान, ठीक है, आयुर्वेद का जो है शाब्दिक अर्थ क्या होता है, ठीक है, तो आयुर्वेद का शाब्दिक अर्थ होता है जीवन का विज्ञान। अगला देखते हैं, चरक संहिता में कितने प्रकार के योग हैं, तो चरक संहिता में चार प्रकार के योग हैं। अगला देखते हैं, षठ दर्शनों की संख्या कितनी है, तो षठ दर्शन की संख्या छः है। अगला देखते हैं क्या है हमारा क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हाँ यहाँ से रहा, श्रीमद् भगवत गीता के अनुसार कर्म है, तो इसमें कर्म होते हैं तीन, ठीक है। अगला देखते हैं, श्रीमद् भगवत गीता में अध्यायों की संख्या है, तो इसमें अध्याय है अठारह, ठीक है। रिपीट कर देता हूँ, श्रीमद् भगवत गीता में अध्यायों की संख्या कितनी है, अठारह है। अगला है, घेरंड संहिता में वर्णित मुद्राओं की संख्या है, तो ये पच्चीस है, ठीक है। और फ्रेंड्स उम्मीद करेंगे सारे क्वेश्चन आपको बेहद पसंद आएंगे आए होंगे और आपकी परीक्षा में बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होंगे। और इसी तरह के वीडियो और पाने के लिए मेरे चैनल पर पहले से बहुत सारे अवेलेबल हैं और बाकी मैं पर डे डालता भी रहता हूँ फिजिकल एजुकेशन से संबंधित। और यदि इन क्वेश्चन की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाके उसका लिंक है, वहाँ से आप डाउनलोड कर ले कर लेना। और मिलते हैं कल फिर अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।